प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इस सेशन में जो लोग बात करने के लिए इवेंट में मौजूद हैं उनको मंच पर बुलाना चाहेंगे। शेख ज़कीउद्दीन जमालुद्दीन प्रेसिडेंट है ग्रेस एजुकेशन फाउंडेशन से, गुजारिश करूंगी कि मंच पर तशरीफ लेकर आए। इसके साथ ही शब्बीर शेख साहब प्रेसिडेंट है बंधु बहु भाईचारा से। सबसे पहले आप दोनों का इस्तकबाल करना चाहेंगे कि आप तशरीफ लेकर आए यहाँ अपना कीमती वक्त निकाल के। शब्बीर शेख साहब, पहला सवाल मेरा आपसे है, आपने बचपन के हालात के बारे में आप थोड़ा बताइए और क्या वजह रही कि आप आला तालीम हासिल नहीं कर पाए?
बचपन के हालात तो हमारे ठीक नहीं थे और बचपन में ही मेरे वालिद साहब का इंतकाल हुआ, तो सारी जिम्मेदारी मेरे अम्मी पे और मेरे बड़े भाई है मोइनुद्दीन भाई, इन पे आ गई। और हालात ठीक नहीं होने की वजह से मैं आगे तालीम भी पूरी नहीं कर पाया।
किस बात ने आपके दिल में लोगों की मदद का जज्बा पैदा किया? कौन सी ऐसी बात थी जिस पर आपने गौर किया कि हाँ मुझे अब लोगों की मदद करनी है?
मैं बचपन से गरीबी को बहुत करीब से देखा हूँ और उसका दर्द मुझे पता था कि गरीबी क्या होती है। तो जब अल्लाह ने मुझे अच्छा नवाजा, एक माली हालत मेरी अच्छी हो गई, तो उस वक्त मेरे अम्मी जान और मेरे बड़े भाई ये हमेशा कहते थे कि भाई तुम जब भी जो भी बन सके तुम गरीबों की मदद करते रहना। तो वही एक दिन दिल में मेरे दिमाग में थी बात कि मैं मुझे लोगों की मदद करनी चाहिए करके।
और आप खुद उस परेशानी से गुजर चुके थे तो आपको पता था कि लोगों को किस तरह की दुश्वारियां होती हैं।
दुश्वारियाँ होती है।
जी।
तो जिस वक्त ऐसे हादसे होते हैं, जैसे हम लोगों ने मकान बना कर दिए, तो उस वक्त ये गरीब लोग जो रहते हैं, झुग्गी बस्तियों में रहते हैं, तो इनका सब में बड़ा, इनके पास में अगर कोई चीज़ है तो वो मकान रहता है, उसके अलावा तो इनके पास ना पैसा रहता है ज़्यादा, ना कुछ गोल्ड रहता है।
हम्म। जी। और अगर सर पे छत ना हो तो जिंदगी और ज्यादा दुश्वार हो जाती है।
हाँ, और वो जब, जब वो छत ही जल जाता है और वो लोग बेघर होकर रास्ते पर आते हैं, तो उस वक्त उनको सहारा देना बहुत ज़रूरी होता बनता है इंसानियत के नाते।
बिल्कुल। इसके साथ ही ग्रेस एजुकेशन के फाउंडेशन के सदर मोहम्मद ज़कीउद्दीन साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं इस चर्चा में बात करने के लिए। सबसे पहले ज़कीउद्दीन साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि ग्रेस एजुकेशन फाउंडेशन की जो नींव है वो आपके वालिद ने रखी थी, उस वक्त आपकी माली हालात कैसे थे और तालीम के लिए काम करने का आपने फैसला क्यों लिया?
ग्रेस एजुकेशन फाउंडेशन जो हमारे मरहूम वालिद साहब जमालुद्दीन साहब ने रखी थी, उनका मकसद जो है, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी अपने मुस्लिम समाज के लिए एजुकेशन देना, क्योंकि वो अक्सर एक जो है सोचा करते थे और आगे बढ़ चढ़ के हमेशा अक्सर एजुकेशन के लिए मतलब he was a teacher actually in fact and I mean after after going to Muscat I mean when he came back and he saw like I mean Poona के शहर में एक कोंडवा बस्ती है, वहाँ पे मतलब काफ़ी सारे जो लोग हैं नियर बाय एरिया से जो है आके बसे थे और देखने के बाद मतलब ऐसा महसूस हुआ कि वहाँ पे तालीम जो है काफ़ी कम थी, अक्सरियत जो है मतलब काफ़ी कम मतलब जो है पढ़ाई का मामला था। तो उन्होंने एक नींव रखी जहाँ पे मतलब सोचे कि यहाँ पे जो बच्चे होंगे कि मतलब उनको तालीम देना बहुत ज़रूरी है और ये बच्चे ही आगे next generation I mean the other generation will come up and इंशाल्लाह they will take over for financial purpose in the future in in fact actually. इसमें हमने जो है मतलब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फ़ज़ल करम है कि उन्होंने हमें तालीम दी। हम कुल छः फैमिली मेम्बर्स हैं, हमारे वालिदा भी यहाँ पे आए हैं, even she is a teacher and उसमें सारे मतलब उन्होंने अच्छी तालीम देने के बाद uh, जो मकसद से हमें पढ़ाया गया कि हमने भी आगे कुछ कंट्रीब्यूट करना है सोशल सोसाइटी को, तो उनके 2005 में बाईपास हो गया और उसके बाद हमने तय किया सारे भाई बहनों ने कि इंशाल्लाह हम मतलब इसको आगे जो है एक सोशल कॉज को प्रमोट करेंगे, एजुकेशन को हम मतलब बढ़ाएंगे ताकि आगे जो जनरेशन मतलब जो आगे जो बच्चे हैं उनको अच्छी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो मकसद है वो देना ज़रूरी है। तो after 2005 I mean all we have joined for the this purpose.
एक सवाल मेरे जहन में है, पुणे के पसमानदा इलाके से आपने इसकी शुरुआत क्यों की?
जी
ऐसा क्यों आपको लगा कि पुणे से इसकी शुरुआत करनी चाहिए?
जिस तरह से पहले अभी हमने जिक्र किया कि मतलब जब जो कोंडवा एरिया है पुणे में एक मतलब मुस्लिम डोमिनेटिंग एरिया है वहाँ पे, तो उसी तरह वहाँ पे जो है हालात जो है वहाँ पे जो लोग आते जो बसे हैं वो जो है नियर बाय एरियाज रिमोट से आए हैं actually and I mean they have come from near by areas and they have settled down there. उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के हिसाब से मतलब जो खर्च के मतलब जो है लाइवलीहुड ही मतलब उनके लिए मयस्सर नहीं होती है, तो उनके जो बच्चे हैं उनको मतलब प्रमोट करना, एजुकेशन देना, ये हमारी मतलब जो है एक मिशन बन गया। और वहाँ पे हमने मतलब जो है एक स्कूल को वालिद साहब ने शुरुआत की थी that from nursery till it was in pre primary 2003 actually, and then later on 2005 I mean when हालात एक्चुअली वैसे नहीं थे uh, जिस तरह से मतलब financial condition I mean talking about कि like I mean I mean it was very you know like I mean काफ़ी हालात नाजुक इतने थे कि जो उनका सरमाया था ज़िंदगी भर का, दो दुकानें थी वो बेच दिए और ख़ुद का जहाँ पे हम ज़ाती मकान था वो बेच के फिर इदारे के लिए मतलब जो है ज़मीन मुहैया कराए, ज़मीन ली और उस पर हमने मतलब स्कूल स्टार्ट की है।
मोहम्मद ज़कीउद्दीन साहब, आप बता रहे हैं कि आपके माली हालात खुद इतने ज़्यादा अच्छे नहीं थे कि आप इतनी बड़े लेवल पे उसको शुरुआत कर सकें जिस चीज़ को आप करना चाह रहे थे बच्चों को तालीम देने के लिए, लेकिन आपको अपना ज़ाती मकान तक बेचना पड़ा। कितने बच्चे थे उस वक्त जब आपने शुरुआत की और अब कितने बच्चे हैं?
जब शुरुआत की इन 2003 एक्चुअली वालिद साहब ने, तो उस वक्त में ऑलमोस्ट आई मीन ये दो तीन किराए के रूम से and I mean almost 89 students were there actually. और अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है after a span of 17 18 years we have almost 1600 students there are actually अल्हम्दुलिल्लाह।
माशाअल्लाह।
और इसमें भी तालीम जो है गर्ल्स की अलग है एंड बॉयज़ की तालीम अलग दी जाती है एक ही कैंपस में इनफैक्ट।
चलिए, बहुत बहुत बड़ा इनिशिएटिव है और तालीम को मेरे ख्याल से हर किसी को इस जज्बे के साथ आगे बढ़, आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर आप बच्चों को तालीम देंगे तभी वो मुल्क का मुस्तकबिल बनेंगे और बेहतर मुस्तकबिल की हम सब लोग यहाँ उम्मीद करते हैं। लेकिन वो कैसे हासिल होगा जब बच्चे हमारे एजुकेट नहीं होंगे। और ये लोग इस सिमत में काम कर रहे हैं तो इनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए और तारीफ भी करनी चाहिए। शब्बीर शेख साहब, आप मुझे बताइए कि आपने सबसे पहले किसकी मदद की और वो क्या मदद थी?
मैंने 2013 में मैं जहाँ पर रहता हूँ पूना के मार्केट यार्ड बस्ती में, उसके बाजू में एक झुग्गी बस्ती है, वहाँ पर आग लग गई थी। आग लगने से 80 मकानात वहाँ पर पूरे जलकर खाक हुए थे और वो लोग पूरा बेघर होकर रास्ते पर आ गए थे। वो लोग, उनके पास कुछ नहीं बचा था। तभी मेरे दिल में एक चीज़ आई कि मुझे इनके लिए कुछ ना कुछ इंसानियत के खातिर करना चाहिए। तो मैंने हमारे पूना के एक मस्जिद है, नूर हीरा मस्जिद मार्केट यार्ड में, उस मस्जिद में हमारे ज़िम्मेदारों की मीटिंग ली और उनसे मैंने बात की कि भाई देखो ये पड़ोस की बस्ती है लेकिन वो लोग पूरे बेघर बेघर हुए, उनके लिए हमको कुछ ना कुछ मदद करना चाहिए। तो हम लोगों ने, हमारे पूरे ज़िम्मेदारों ने तय किया कि नहीं ज़रूर हम लोग उनके लिए इंसानियत के नाते खड़े रहेंगे। तो हमने कई मस्जिदों में बात की, पूना के तकरीबन एक 25 मस्जिदों में बात की कि ऐसे ऐसे बस्ती में आग लगी है तो हमको इंसानियत के नाते उनको मदद करना चाहिए। तो सभी मस्जिद वालों ने कहा कि आप जुम्मा के दिन आप हमारे मस्जिद में आइए और हम चंदा इकट्ठा करेंगे। तो हमने उसी दिन, दूसरे दिन जुम्मा था, जुम्मा के दिन हमने उस मस्जिदों में 25 मस्जिदों में मिला के 4 लाख रुपए जमा किए।
तो हमारा हौसला बढ़ गया कि जब हम अच्छा काम करने निकलेंगे तो लोग हमारी मदद करते हैं। तो फिर हमने पूरी जिम्मेदारी ली, वो अस्सी घर पूरे मकानत बनाकर पक्के मकानत उनको।
लेकिन शबीर साहब, ये काम तो सरकारों का होता है। अगर इस तरह का कोई हादसा होता है तो सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि वो लोगों को घर मुहैया कराए या जिन लोगों के पास घर नहीं है, जो अभी चल भी रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना चल रही है, उसके तहत लोगों को घर मुहैया कराए जा रहे हैं। लेकिन आपको ये ख्याल कैसे आया?
हाँ, ये एक बहुत बड़ा बदकिस्मती है कि गवर्नमेंट के प्रोविज़न में ये ये है ही नहीं कि भाई किसी का घर जल गया या किसी का मकान सैलाब में बह गया तो उनके लिए गवर्नमेंट के पास में पाँच हज़ार या सात हज़ार से ज़्यादा उनको मदद नहीं करते। फिर वो उसका कितना भी नुकसान हो तो भी वो उसको कुछ उसके अलावा मदद नहीं कर सकते। ये हुकूमत में एक ऐसा रूल है, उसकी वजह से गवर्नमेंट की तरफ से उनको कोई मदद नहीं मिलती। तो फिर ये इनको मदद करेगा कौन? तो हम जैसे लोगों ने सामने आकर इन लोगों की मदद करना चाहिए इंसानियत के नाते, और वही काम हम करने की कोशिश करते हैं और अल्लाह हमको इसमें कामयाब कर रहे हैं।
जी चलिए, हम आपकी हौसला अफजाई करते हैं और तारीफ आपकी करते हैं कि एक घर बनाने के लिए इंसान की पूरी जिंदगी गुजर जाती है और छत बनाने के लिए, लेकिन आप उन तमाम लोगों के लिए घर मुहैया करा रहे हैं जो अपने घर से बेघर हो चुके हैं या किसी हादसे में अपने घर को गंवा चुके हैं। इसके साथ ही ज़कीउद्दीन साहब, जैसे कि आप बच्चों की तालीम के लिए इतना काम कर रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में भी आप इससे और ज्यादा बेहतर काम करेंगे और बड़ा इदारा आप बनाएंगे। ये हमारी भी दुआ है आपके साथ है। बहरहाल समाज की फलाह और बहबूद के लिए आप लोग जो खिदमात अंजाम दे रहे हैं उसको हम सलाम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का तशरीफ लाने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।